हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, टाइम टू टाइम वीडियोस को भी देख रहे होंगे और इनसे मदद ले रहे होंगे अपनी पढ़ाई में। तो दोस्तों, हमने जो 2000 क्वेश्चन की सीरीज़ चला रखी है उससे संबंधित वीडियो है। तो इसमें हम देखते हैं 20 क्वेश्चन जो कि दोपहर वाली वीडियो आती है 12 बजे उसमें, और बाकी इसके बाद सेकंड इसका जो दूसरा पार्ट आएगा वो आएगा शाम को 8 बजे। तो हम ये वीडियो लाते हैं दिन में 3 बार, सुबह 8 बजे, दोपहर 12 बजे और फिर शाम को 8 बजे। 3 वीडियो आती है एक दिन में, ठीक है। तो आप तीनों वीडियो देखा करो, बिल्कुल टाइम पे आती है। चलो तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, पद्मावत के लेखक कौन है? आपको बताना है कि जो पद्मावत है उसके लेखक है वो कौन है। जायसी है, मंजन है, आलम है या फिर उस्मान है। तो आप बताइए पद्मावत किसने लिखा है? तो दोस्तों पद्मावत लिखा है मलिक मोहम्मद जायसी जी ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का प्रथम कवि किसे माना है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, उन्होंने प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का प्रथम कवि किसे कहा है? तो जायसी को कहा है, कुतुबन को कहा है, मुल्ला दाऊद को कहा है या फिर मंजन को कहा है। तो आप बताइए किसको कहा है इन्होंने? तो दोस्तों इन्होंने जो प्रथम कवि माना है प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का वो माना है कुतुबन को। अष्टछाप की स्थापना कब हुई? आपको बताना है कि अष्टछाप की स्थापना कब हुई। 1560 में हुई, 1600 में हुई, 1565 में हुई या फिर 1570 ईस्वी में हुई। तो आप बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है 1565 ईस्वी। सूरदास की भक्ति पद्धति का मेरुदंड कौन सी भक्ति है? देखिए सूरदास की जो भक्ति पद्धति है उसका जो मेरुदंड है वो कौन सी भक्ति है? वैष्णव भक्ति है, राम भक्ति है, निर्गुण भक्ति है या पुष्टि मार्गीय भक्ति है? तो आप बताइए कौन सी है? तो दोस्तों सूरदास की जो भक्ति पद्धति है उसका मेरुदंड है पुष्टि मार्गीय भक्ति। अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। कितनी शानदार बात कही है ये दोस्तों। देखो दास मलूका कह गए, यहीं पे क्लियर हो रहा है कि लाइन किसकी है। तो ये मलूक दास की लाइन है, पंक्तियां मलूक दास जी की है, बहुत प्रसिद्ध है, बार बार आती रहती है। पूछा जाता है कि ये नॉर्मल क्वेश्चन होता है तो डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि ये पंक्तियां किससे संबंधित है, जैसे कि यहाँ पे पूछा गया है। और नेट जेआरएफ के में ये मिलान वाले क्वेश्चन में आता है, अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। बहुत शानदार बात है, मलूक दास जी ने कही है। कबीर किसके शिष्य थे? अब आपको बताना है जो कबीर दास जी है वो किसके शिष्य थे? रामानुज के, रामानंद के, शंकराचार्य के या फिर नानक देव के। तो बताइए आप जल्दी से किसके शिष्य थे कबीर दास जी? तो दोस्तों ये थे रामानंद के शिष्य।
चंदायन किस कवि की रचना है? चंदायन है ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है और ये किस कवि की रचना है आपको यहाँ पे ये बताना है। तो ये दामोदर की है, मंझन की है, मुल्ला दाऊद की है या फिर कुतुबन की है? तो आप बताइए किसकी है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है मुल्ला दाऊद। ढोला मारू दुहा के रचयिता कौन है? दोस्तों अगर आप राजस्थान से संबंधित हो तो आप इसको ज़रूर जानते होंगे कि ये इसके रचयिता कौन है। ढोला मारूरा दुहा के रचयिता कौन है? कल्लोल है, ईश्वरदास है, आलम है या फिर है नंददास? तो आप बताइए इसका सही उत्तर है वो क्या है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है कवि कल्लोल। देखिए दोस्तों इसमें है ढोला नाम के राजकुमार होते हैं और मारू नाम की राजकुमारी होती है, उनकी प्रेम कहानी है और बहुत ज़्यादा फेमस है ये ढोला मारूरा दुहा। किस रामायण को आदि काव्य मानकर रामकथा के मूल स्रोत के रूप में स्वीकार किया गया है? तो आप बताइए कि कौन सी रामायण है जिसको आदि काव्य माना है और रामकथा के मूल मूल स्रोत के रूप में उसको स्वीकार किया है। तो आनंद रामायण है, अध्यात्म अध्यात्म रामायण है, राग राघवोल्लास है या फिर वाल्मीकि जी की रामायण है। तो इसका सही उत्तर बताइए आप। इसका जो सही उत्तर है वो है वाल्मीकि रामायण। जानकी हरण के रचयिता कौन है? कुमारदास है, भवभूति है, माधव भट्ट है या धनंजय है? तो आप जल्दी से बताइए जानकी हरण के जो रचयिता है वो कौन है। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है यहाँ पे कुमारदास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रज्जब, सुंदरदास और प्रागदास आदि संत कवि किस पंथ के अनुयायी थे? नानक पंथ के, दादू पंथ के, कबीर पंथ के या फिर इस्लाम पंथ के? तो आप बताइए इसमें से जो सही उत्तर है वो। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है ये है दादू पंथ। ये दादू पंथ के अनुयायी थे रज्जब, सुंदरदास और प्रागदास जी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है रामलला नहुछू किसकी रचना है? तो दोस्तों आप बताइए रामलला नहुछू है ये किसकी रचना है? तुलसीदास जी की है, रहीम की है, केशव दास की है या फिर है नाभादास की? तो इसका जो सही उत्तर है वो है तुलसीदास की। ये तुलसीदास की रचना है दोस्तों। विद्यापति का जन्म कहाँ हुआ था? अब आपको बताना है कि जो विद्यापति जी है उनका जन्म कहाँ पे हुआ, बिहार में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में या फिर उत्तर प्रदेश में? तो दोस्तों विद्यापति का जन्म हुआ बिहार में, आपको ये याद रखना है, कई बार पूछा जाता है। किस संप्रदाय में कृष्ण के वामांग में राधा के साथ कृष्ण की उपासना का विधान है? देखिए दोस्तों कौन सा संप्रदाय है जिसमें कृष्ण के वामांग में, वाम अंग में राधा के साथ कृष्ण की उपासना का भी विधान है? तो राधा वल्लभ संप्रदाय में, हरिदासी संप्रदाय में, निम्बार्क संप्रदाय में या फिर वल्लभ संप्रदाय में? तो इसका जो सही उत्तर है वो है निम्बार्क संप्रदाय।
अष्टछाप के दार्शनिक गुरु कौन है? अष्टछाप के जो दार्शनिक गुरु है वो कौन है? रामानंद है, निम्बार्क है, वल्लभाचार्य है या फिर शंकराचार्य है? तो दोस्तों बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है वल्लभाचार्य। भक्ति का प्रस्थान ग्रंथ कौन सा है? देखिए दोस्तों, भक्ति का जो प्रस्थान ग्रंथ है वो कौन सा माना जाता है? गीता है, महाभारत है, रामायण है या फिर है भागवत? तो दोस्तों बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है भागवत। मैं कहता हूँ आंखन देखी तो कहता कागद की लेखी, कहने वाले भक्त कवि कौन है? देखिए दोस्तों, ये जो भक्त कवि है इन्होंने कहा है कि मैं अपनी आंखों से देखी हुई, जो मैंने देख के अनुभव किया है उसको कहता हूँ, और तू कहता है जो किताबों में लिखा हुआ है, जो कागज़ में लिखा हुआ है तो उसको कहता है। मतलब समाज को इन्होंने बताया है कि मैं तो जो अनुभव करता हूँ और घूम घूम के जो देखता हूँ अपनी आंखों से उसको कहता हूँ, लेकिन तुम जो इन ग्रंथों में लिखा है उसको कहते हो। तो ये कौन से भक्त कवि है जिन्होंने ऐसा कहा है? कुंभन दास है, दादू दयाल है, कबीर दास है या फिर है रज्जब? बताइए आप। तो दोस्तों ऐसा एक ही कवि कह सकते हैं वो, और वो है कबीर दास जी, बहुत फेमस है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भक्तन को कहा सीकरी सो काम, किस कवि की पंक्ति है? दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा फेमस पंक्तियां हैं। देखिए ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार कहने की आवश्यकता नहीं है। आ, तो यहाँ पे ऑप्शन है परमानंद दास, कृष्णदास, कुंभन दास और कबीर दास। तो बताइए दोस्तों ये किसने कही है? बहुत ही ज़्यादा बार बार आती रहती है ये लाइन और सच में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये बात कही है यहाँ पे कुंभन दास जी ने। लास्ट क्वेश्चन है इस पार्ट का। सूरदास का लीला वर्णन किससे प्रभावित है? महाभारत से, विद्यापति की पदावलियों से, गीत गोविंद से या फिर भागवत पुराण से? अब आप बताइए कि जो सूरदास जी का लीला वर्णन है वो किससे ज़्यादा प्रभावित है, किससे प्रभावित है, ये बताना है आपको। तो इसका जो सही उत्तर है वो है भागवत पुराण। और हमारा ये पार्ट होता है यहाँ पे ख़त्म। हम मिलते हैं फिर इसके नेक्स्ट पार्ट में शाम को आठ बजे। तब तक के लिए बाय बाय। आप पढ़ाई करते रहिए अच्छे से।